कि यह अपकी स्टोरी इसमें जो है जो है जो की पीड़ों को खिला देती थी कि एक ऐसी राख जिसे की पेड जो है खिल जाते थे तो इसमें इस चप्टर में आप उसको लिट करें कि पुराने अच्छे दिनों में पुराने अच्छे दिनों में नवाबों के यानि 19th century में जो जापान के जो वैल्दी लेंड ओरनर्स होते तो उनको क्या नाम दिया जाता था कि उस टाइम में एक बुढ़ा जोड़ा रहता था जिनके पास एक छोटा कुट्ता था उनका एक पाल तो कुट्ता था जैसे कि उनके कोई बच्चा नहीं था यह लवड इट एस दो इट वर अबेबी तो वह उसको ऐसे प्यार करते थे जैसे कि वह उनका अपना एक बच्चा हो दा ओल्डम मेंड इट अ कुशन औफ ब्लु क् उसने क्या करका थे एक निली रंग का कुशन बनाया हुआ था और मिल्टाइम बोजन के समय यानि खाना काने के समय मुखो जो एसा कि उसको नाम उन्होंने रखा हुआ था तो वह उस पर एक बिल्ली की तरह कमफर्टेबल उस पर बैट जाया करता था दा काइन प्यूपल जो जो जोड़ा था वह उसको पालतु जो डोग था उसको वह खाना खिलाते थे विद टिट बिट्बिट्स औफ फिश मसलियां खिलाते थे फ्रोम दियर ओन चॉप स्टिक अपनी चॉप स्टिक से एंड ऑल दा बोईल राइस इट वांटेड और जैसे कि वह जितना वह च बूड़ा आदमी एक राइस फार्मर था तो वह अपनी रोजाना जाया करता था यानि कसी या फावड़े को लेकर अपने खेतों में जाया करता था वर्किंग हार्ड फ्रॉम मोर्निंग अंटिल ओ टैंटो समा यानि वह सुबह से लेकर काम करता था ऐस शन इस कॉल्ड महा दाउन बिहाइंड दा हिल्स एवरी डेड़ दोग फॉलोड़े और जो रोजाना जो डॉक था वह भी उसको फॉलो करता था उसके काम पर जाने में नेवर बंस हार्मिंग दा वाइल हैरन डैट वाग इन दा फूट स्टेप्स ऑफ दा ओल्ड मैन टू पिक अप दा वर्म् वाइट हरन मिलते थे उसको तो वह जो है उसके बुड़े आदमी के फूट स्टेप्स थे वहां से वह जो है उनके पीक अप करते थे कि इसको वांस की डों को तो बिना उनको नुक्सान पहुचा है वह उसके पीछे चलता था फोर दा ओल्ड फैलो वाज पेशेंट एंड क वह जो समस्पोर्ट करता और आपने वह तब और अपने टांगों को मोशन किया और अपने कि सर से वह बारे में मतलसर को हिलाने लगा और एक जगे के बारे में उसको बताने लगा पहले उस बुड़े व्यक्ति ने सोचा कि जो उसका डोग है वह उसके साथ खेल रहा है और उसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा लेकिन जब उसने देखा कि वह डोग जो है गजदुक की दूरी पर टू प्लेस वेहर था एनिमल बिगेना लाइबली स्क्रेचिंग तो थोड़ी दूरी पर जाकर उसमें देखा कि वहाँ पर एनिमल ने जो है उसने डॉग ने जो है इन अर्थ तो उसने अपनी अर्थ में जो अपनी जो स्ट्रक था जो हुए थी उसको जो है उसमें गाड़ दिया उसमें वें लो तभी एपाइल ओवल्ड ग्लेम उसको जो है एक सोने के सिकों से चमकता हुआ एक धेर दिखाई दिया दज इन आवर दा ओल्ड कपल वर मेड रिच तो एक ही घंटे में क्या हुआ वह जो बुड़ा वह जो ओल्ड कपल था वह अमीर हो गया दा गुड़ सोल्स बॉट आर पीस ओफ लैंड तो जो कपल था उन्होंने एक जमीन का टुकटा खरी था मेरा फिस्ट फॉर दियर फ् और डोग के लिए दे पेट हिम तिल दे नेरली समस्मदर हिम गीद काइन और उसको बड़े प्यार के साथ उसको उन्होंने अपने डोग को थप थप थपाया नाव इन दा सेम विलेज उसी गाउं में देर लिवड विक्ट ओल्ड में एंड इस वाइप उसी गाउं में जो तो विजो की हमेशा जो उसके घर के पास से जो डॉक्स वगरा जाते थे उनको हमेशा डाटता था और उनको कि यानि लात मारता था यह इंग आपने नेवर की गुड़ लग को उसके गुड़ लग के बारे में सुनकर देको दाग इंटू दियर गार्डन तो उन्होंने ज मसलिया खिलाने के लिए और अच्छे और ने अच्छे खाने के लिए होपिंग फाइंड ट्रेजर फोर दें ट्रेजर में सोता है यह इस उम्मेद में कि वह उनके लिए भी कुछ खजाना डूंड कर देगा बदा डॉग बिंग एफ्लेट ऑफ ता कुरूल पेयर परंतु द्रवाजे के बाहर ले गए अपने साथ उन्हों ने क्या लिया इस पैड और खुए लिया नो सुनर है दा डॉग गोट नियर पाइंट ट्री ग्रोइंग इंड गार्डन देन ही बिगें टू पाइंड इसक्रेज दा ग्राउंड तब थोड़ी ही दूर जाकर वह डोग न सारा खजाना हो क्विक वाइफ हैंड मी दा स्पेड एंड हुए तो इससे देखकर जो है जो क्राइड ग्रेडी ओल्ड फूल जो वह लालची बुढ़ा जो चिलाया अपनी पत्नी से कि मुझे जल्दी से स्पैड ओल हुए दो एजी डैंस द्विजर और वह खुशी से ना क्रोन जो कवेटिस में लालची जोड़ा था तो जो लालची बुढ़ा था उसने जो है अब उसके विदा स्पैड एंड ओल्ड क्रोन में वही बुडिस्त्री विदा होय बिगें टो देख तो उस दोनों ने जो जमीन को खोदना शुरू कर दिया पर देरवाज न थी लेक तो उनके स्मेल से क्या हुआ जो उनके टूंस थे वह उनके हाथ से गिर गए और उसकी जो गंद थी उसकी कारण ने अपनी नाक बंद कर ली फिर इस एड़ डॉग से देखकर कुट्ता जो है बहुत घबरा गया ता ओल्ड में किक्ड एंड बीट इम टो डैथ और वह जो आदमी था उसने उसको इतना मारा इतना मारा की जब तक बें मर नहीं गया एंड दा ओल्ड में फिनिश्ट दा वर्क बाइन येली चॉपिंग ऑफिस हैट और जो वह बुड़ी इस थी उसने क्या क्या उसके यानि चॉपिंग ऑफिस हैट उसके सर को ही काट दिया इस गड़े में उसने उनकी बॉड़ी उसकी डॉक की बॉड़ी को डाल दिया और उसको मिट्टे से ढख दिया दा ओनर ऑफ दा डॉग हैट ऑफ दा डैथ ओफिस पैट एम जब उसने जब अपने डॉक की डैथ के बारे में सुना तो मॉर्णिंग फॉन हीम एज इफ यह इस तरह मतलब इतना परेशान तरह रहा है कि जैसे कि अपने बच्चे के लिए इसकोई होता है वेंट एट ना नाइट अंडर दा पाइन ट्री तब वै उस पाइन ट्री के उसी राजवव पाइन ट्री यानि उस पेड के नीचे गया ही सेट अप सम ही सेट अप सम बैंबू ट्यूब्स इन ग्राउंड और वैकुस बैंबू ट्यूब्स लेकर गया है उसने उनको मापर गाड़ दिया सच एस आर यूज़ विफोर टॉम्स और उसने उसको कैसे बनाया एक टॉम्स यानि उसकी कबर की बनाया है इन विची पूट फ्रेश फ पानी का प्याला रखा एंड़े फूट और एक ट्रेय प्लेट में उसने बोजन रखा अन्द ग्रेव एंड बंन सेवरल कोस्तली इस्टिक्स और उसने काफी कोस्तली जो स्टिक्स होती है उनको मापर जलाया उसकी कबर पर ही मोंड आग्रेट वाइल ओवर इस पैट और उ जिविता जैसे उसके प्यारे नामों से पुकारा करता था उन्हीं नामों से उसको पुकारनी लगा दैट नाइट था इस्प्रिट ऑफ दा डॉग एपिर तू हिम इन ड्रीम एंड सेट उसी राज जो दोग की जो इस्प्रिट यानि आत्मा उसके सपने में आई और कहा यानि मेरी ग्रेव के ऊपर जो पाहिन रहे है उसको काटो एंड मेक फ्रोम इटा मोर्ट फोर यूर्स पेस्टी के लिए एक प्याला बनाओ एंड मिल बीन सोस और बीन सोस बनाने के लिए एक मिल बनाओ सो दा ओल्ड में चॉप डाउन दा ट्री एंड कट आउट ऑफ दा मिडल ऑफ ट्रंक सेक्शन अबाउट टू फिट लॉंग इसलिए उस बुड़े वेक्ति ने क्या किया उस पांड जो ट्री ता उसको काटा मिडल से उसकी शाका को जो कि दो फिट लंबी थी विद ग्रेट काफी महनच की पार्टली वाइफायर पार्टली वाइदर शेचल ही स्क्रैप्ट आउट होलो प्लेस तब उसने एक खोकला प्लेस सा बनाया एज भी एज स्मॉल बॉल जैसे की छोटा कटो रहा होता है ही देन मेरा लोंग हैंडल हैमर और एक लंबे हैंडल लपडी का उसन विश्टो मेक सम राइस पेस्टी तो उसने थोड़ी सी राइस पेस्टी बनाने की इच्छा रखी तो वैन दा राइस वाज ऑल बॉल जब सारे चावल उबल गए तो जो ग्रैनी थी जो ओल लेडी थी पूट इंटो दा मोटर उसने उसको मोटर में डाल दिया दा ओल मैं जो बुड़े आदमी ने अब हैमर को उठाया पॉंड करा और उसको एक डोई इस तरह सो उसने उसको बनाया एंड ब्लॉस फेल हैवी एंड फास्टिल पैस्ट्री वाज अल्रेडी फॉर बेकिंग और उसने जो है पैस्ट्री को जब तक उसको ऐसे के तब तक की वह बेकि अच्छानकी जो जोवाज अनी जो विष्जट्री तो क्या बन गया एक सुने के सिक्षे के धेर के समयाँ बंगया सोने के सिक्कों का धेर हो गया महां पर वेंदा ओल्ड में टुक दा हैंड मिल और जब उडिस्ति ने हैंड मिल लिया एंड फिलिंग इट वी बीन सोस और जब बींस डाली सोस बनाने के लिए half लगता है तो जो गूर्ड ड्रोप लाइक आप मिल ऑनकर की वो जो जो वह बारिश के तरह ऊसमें से निकलने लगाता जब जैसे की सोस गीलियो उस टाइब से घ्रिक शता पष्याइब ऑन खिर किसे जहांक रहे थे वेंदा बॉयल बेंस वर बिंग ग्राउंड गुडी मीं क्राइट ओल्ड है तो वो जो लाल ची चोड़ा था वह चिलाया एज शी सव इच ड्रिपिंग ऑफ सॉस टर्निंग इन्टु येलो गोल्ड जब उन्होंने देखा कि जो सॉस थी वह येलो गोल्ड यानि सोने में बदल रही थी अंटिल इन फ्यू मिनिट्स तब अंडर दा मिल जो मिल की नीचे जो टब रखा था कि वह थोड़ी ही देर में क्या हो गया सोने से चम चमक नहीं लगा सो दा ओल्ड कपल वर रिच अगें इस प्रकार जो है वह जो ओल्ड कपल था फिर से अमीर हो गया दा नेक्स डे दा इस्टेंगी एंड विग्ड नेवर के तो अगले दिन जो है वह लाल जी और दूस्टर प्रोडोसी आए एंड ब अधर विद बीज एक को उन्होंने चावलों से बरा दूसरे को बींस से देन दा ओल मैं बिगें तो पांड एंड वोमें तो ग्राइं तब बुड़ा वक्ति उसको पांड यानि कूटने के लिए तयार हुआ और वोमें जो है ग्राइंड करने के लिए बट अध फर्स्ट लेकिन जैसे उन्होंने पहले उसको क्या तो वह किस में बदल गई पेस्ट्री एंड सोस टंड इंट इंट जो फॉल यानि यह बदबूदार कीडों में बदल गई इस पर गुसा होने के बाद दे चॉप दम बील इन्टू पीसिस तो यूज एज फायर वूड तो उन्हों पार्ट इसका खतम हुआ है कल सेकंड पार्ट स्टार्ट करेंगे ओके थैंक्यू पेटा इसको आप सब अच्छी तरह से रीड करना इस चैप्टर को थैंक्यू पेटा